नमस्कार। जब तक DSP नहीं बनूंगा तब तक दाढ़ी नहीं बनाऊंगा। आज ऐसी एक खुददार कहानी, मोटिवेशनल स्टोरी अपन देखेंगे DSP Santosh Patel की, जिन्होंने बिल्कुल शून्य से शुरुआत कर आज वो DSP बने हैं। गरीबी में इतने दिन देखे, दिन में एक बार खाना मिलता था। DSP Santosh Patel की मोटिवेशनल स्टोरी आपको झकझोर देगी। संतोष पटेल एमपी के पन्ना जिले के रहने वाले एक छोटे से गांव, उनके गांव में रोड भी नहीं है, पैदल पगडंडी है। बचपन में ये कहते हैं कि इनके मम्मी पापा, पापा मजदूरी करते हैं, मम्मी खे-, दूसरों को खेतों में कटाई का काम करती थी। संतोष पटेल पहनने के लिए इनके पास कपड़े नहीं थे, फटे पुराने कपड़े पहनते थे। एक जोड़ी, कभी-कभी तो ये भी होता था कि पैरों में पहनने के लिए चप्पल नहीं होती थी, चप्पलों को सिल सिल कर पहनते थे। ये कहते हैं कि एक बिस्किट के लिए पापा के साथ में जाते और तीन तीन चार चार घंटे तक ईंटें ढोते सर पर। संतोष पटेल कहते हैं कि कभी-कभी मैं जब पापा को मजदूरी देख करते देखता और मैं भी ईंटें ढोता तो मैं थक जाता, पसीने से तरबतर हो जाता और बैठ जाता। तो मम्मी कहती कि बेटा अगर जीवन में पढ़ाई नहीं करोगे तो तुम्हें भी मम-, मम्मी पापा जैसे ही काम करना पड़ेगा। DSP Santosh Patel जैसे तैसे ये दसवीं पास करते हैं। दसवीं पास करने के बाद में इनका मन पढ़ाई में नहीं लगता। ये भी पापा के साथ में उनके काम करने जाते हैं। एक दिन काम करते करते बहुत थक जाते हैं। वहां पर इनको महसूस होता है कि अगर जीवन में पढ़ाई नहीं करूंगा तो मुझे भी ये दिन देखने पड़ेंगे। इनकी स्थिति देखकर स्कूल में इनकी फीस माफ हो जाती, इनको कपड़े दूसरे दे देते स्कूल की ड्रेस पहनने के लिए। जैसे तैसे ये बीटेक करते हैं अपनी गरीबी को सहते हुए, और फिर ये कसम खाते हैं कि जब तक मैं DSP नहीं बनूंगा तब तक दाढ़ी नहीं बनाऊंगा। फिर ये फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम क्रैक करते हैं। सन 2000 में इनके फेफड़ों में पानी भर जाता है, बीमारी लग जाती है, बड़ा ऑपरेशन होता है, पचास हजार रुपए खर्च होते हैं। इनके मम्मी पापा पचास हजार दूसरों से उधार लेके आते हैं। एक टाइम ऐसा आता है कि उस पचास हजार का ये इंटरेस्ट भी नहीं भर सकते हैं। बड़ी मुश्किल से सामने वाले के हाथ जोड़ करते हैं कि भाई तुम्हारा पैसा चुका देंगे, पाई पाई चुका देंगे। रात दिन मेहनत करते हैं अपने लक्ष्य को पाने के लिए।
और फिर फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम क्रैक करते हैं। फॉरेस्ट गार्ड की नौकरी करते हुए ये DSP एग्जाम की तैयारी करते हैं और एक दिन ऐसा आता है कि ये DSP बन जाते हैं। इनके दो वीडियो बहुत वायरल हुए थे। ये अपने DSP की ड्रेस में, जहां इनकी मम्मी खेत में चारा कटाई कर रही होती, वहां बैठकर ये बातें कर रहे होते। ये इनका वीडियो बहुत वायरल होता है। इनकी मम्मी आज भी खेतों में काम करती है, बहुत ही साधारण तरीके से रहती है। DSP santosh patel कहते हैं, जीवन में कुछ करने का जज्बा हो, जुनून हो और जोश हो ना, तो आप कुछ भी कर सकते हो। चाहे आपके ऊपर कितनी मुश्किलें आए, चाहे आपको कितनी बाधाएं आए, चाहे आपके जीवन में कितनी गरीबी क्यों ना हो, परिस्थितियां चाहे कितनी भी आपके विपरीत क्यों ना हो, लेकिन अगर आपको कुछ करने का जज्बा है, जोश है, जुनून है, लगन है, तो कोई भी बाधा, कोई भी मुश्किल और कोई भी शख्स आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकता। अगर आपको कुछ करने की ललक है ना, तो आप कर जाओगे। ये सारे एक्सक्यूज, सारे बहाने साइड में रह जाएंगे। अरे यार, मेरा तो सपोर्ट नहीं था यार, मेरे परिवार वालों का सपोर्ट नहीं था, मेरे पास पैसे नहीं थे, मेरे पास संसाधन नहीं थे, मेरे पास सुविधाएं नहीं थी। ये सारे बहाने करना बंद कर देना। DSP santosh patel की स्टोरी देख लेना। बिना संसाधन के, बिना पैसों के, बिना परिवार के सपोर्ट के, फिर भी अगर आप कुछ करना चाहते हो, अगर आपके मन में लगन है, अगर आपके मन में जोश, जुनून और जज्बा है ना, तो आप कुछ भी कर सकते हो। DSP santosh patel की स्टोरी देख लेना। यह स्टोरी आपको मोटिवेट करेगी कि बिना संसाधन के, बिना पैसे के, बिना किसी सपोर्ट के भी आप अपना लक्ष्य अचीव कर सकते हो, आप अपना टारगेट अचीव कर सकते हो, बशर्ते आपके मन में जोश, जुनून और लगन होना चाहिए।